Hind everyone, welcome to Awakening Classes. Rivers and lakes of India के रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पी वाई क्यूज़ हैं मोस्टली उनको आज के इस लेक्चर में हमने कवर किया है। एसएससी के एग्जाम्स में, JKSSB के एग्जाम्स में, यूपीपीएससी, जहां भी इंपॉर्टेंट एग्जाम हुए हैं वहां से जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिले सभी आज के लेक्चर मैंने इंक्लूड करें। नियर अबाउट 35 क्वेश्चन हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे, आंसर देखेंगे, एक्सप्लेनेशन को कम रखेंगे ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्वेश्चन आज के लेक्चर में हम कवर कर पाएँ। तो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। The very first question is which of the following river is known as sorrow of Bihar. देखो आज का लेक्चर ना आप खुद पहले ट्राई करना और 35 से कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हो रहे हैं आप कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताना। तो कौन सी रिवर को सॉरो ऑफ बिहार कहते हैं? दामोदर, हुगली, घाघरा या नन ऑफ द अबव। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके गलत होने के चांसेस बहुत हैं। तो कौन सी रिवर को सॉरो ऑफ बिहार कहते हैं? तो इसमें नन ऑफ द अबव आएगा। इनमें से कोई भी रिवर नहीं है जिसको सॉरो ऑफ बिहार कहते हैं। देखो दामोदर को बोलते हैं सॉरो ऑफ बंगाल। क्या बोलते हैं? सॉरो ऑफ बंगाल, क्योंकि इसकी वजह से बंगाल एरिया में फ्लड वगैरह आते हैं। ठीक है, बट सॉरो ऑफ बिहार किसको कहते हैं? कोसी को कहते हैं। कोसी तो ऑप्शन में थी नहीं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा none of the above. Kosi river जो है तिब्बत से ओरिजिनेट होती है, ये गंगा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। किसकी ट्रिब्यूटरी है? गंगा की ट्रिब्यूटरी है। इसको क्या बोलते हैं? सॉरो ऑफ बिहार। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये अपना पाथ चेंज करती रहती है, इसकी वजह से फ्लड्स आते हैं बिहार में। That is why it is known as sorrow of Bihar. I hope this question is clear to you. Moving towards the second question, Srisailam hydro electric power project is built on which river? Srisailam hydro power project जो है वो कौन सी रिवर में है पूछ रहा है। Tungabhadra river, Penna river, Krishna river या गोदावरी रिवर। तो कहाँ पर है Srisailam hydro electric power project? तो ये है कृष्णा रिवर के ऊपर, ये आपको पता होना चाहिए कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश। इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट कौन सी रिवर पे है, कौन सी स्टेट में, इसके रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे भाखड़ा नंगल पूछा जाता है। भाखड़ा नंगल कहाँ पर है? भाखड़ा नंगल सतलुज रिवर पे है। कौन सी रिवर पे है? सतलुज रिवर पे है। और कौन सी स्टेट में है? हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। टेहरी डैम, हाईएस्ट डैम जो है ना, टेहरी डैम इंडिया का, ये कौन सी रिवर पे है? भागीरथी पे है। कौन सी रिवर पे है? भागीरथी पे है। और कौन सी स्टेट में है? उत्तराखंड में। कौन सी स्टेट में है? उत्तराखंड में। ये भी आपको याद होना चाहिए। हीराकुद डैम लॉन्गेस्ट डैम है जो, हीराकुद डैम जो है लॉन्गेस्ट डैम है, ये कौन सी रिवर पे है? महानदी पे है। कौन सी रिवर पे है? महानदी पे। और कौन सी स्टेट में है? ओडिशा में है। ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, उसी तरह सरदार सरोवर डैम, सरदार सरोवर डैम जो है वो कौन सी रिवर पे है? सरदार सरोवर डैम नर्मदा रिवर पे है। कौन सी रिवर पे है? नर्मदा रिवर पे। और कौन सी स्टेट में है? गुजरात में है। ये इंपॉर्टेंट है। एक कोयना डैम है, वो कोयना रिवर पे ही है और कहाँ पर है? महाराष्ट्र पे है। ठीक, कहाँ पर है? महाराष्ट्र पे। देखो आज मैं ना इन डेप्थ आपको नहीं बता पाऊंगा, बट मैंने जो पहले रिवर्स और लेक्स के रिलेटेड वीडियोस लाई हूँ, अगर आपको ये चीज़ें नहीं आती हैं तो उन वीडियोस को देख लो। ठीक है, आपको ये सारे कवर हो जाएंगे। प्लेलिस्ट में जाना है, GEOGRAPHY प्लेलिस्ट खोलना, 10-12 वीडियो पड़ी हुई है, वहाँ पर 2-3 रिवर्स और लेक्स की वीडियोस हैं। एक तो पी वाई क्यूज़ हैं रिवर्स लेक्स के, वहाँ पर भी मैंने एक्सप्लेन करा हुआ है, और एक एमसीक्यू फॉर्मेट में मैंने रिवर्स लेक्स डैम सारे एक्सप्लेन करे। आप उन वीडियोस को देख सकते हो अगर आपको ये चीज़ें नहीं आती हैं तो, क्योंकि ये एग्जाम में पूछी जाती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। With reference to the Loktak lake consider the following statement. तो लोकतक लेक के रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछ रहा है। Loktak lake is located in the state of Tripura, पहला। It is the only floating lake in the world due to phumdis. Phumdis are heterogeneous mass of vegetation. तो ऑप्शन वन एंड थ्री ओनली है, टू ओनली है, टू एंड थ्री ओनली है, नन ऑफ द अबव। देखो पहली स्टेटमेंट तो सरासर गलत है। लोकतक लेक जो है त्रिपुरा में नहीं है, लोकतक लेक कहाँ पर है? मणिपुर में है। कहाँ पर है? मणिपुर में। तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। पहली स्टेटमेंट गलत तो ये तो गलत हो गया, ठीक है। तो बच्चा क्या टू और टू और थ्री आपको पता होना चाहिए। तो बिल्कुल ये सिर्फ फ्लोटिंग लेक है। Loktak lake is the only floating lake क्योंकि इसके ऊपर क्या है? फुमदीज हैं, और फुमदीज क्या है? Heterogeneous mass of vegetation. तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि स्टेटमेंट सेकंड और स्टेटमेंट थर्ड सही है, only statement one is wrong, ठीक है। I hope this is clear to you. Moving towards next question. The Koyna, Tungabhadra and Bhima rivers are major tributaries of which of the following rivers? Koyna, Tungabhadra और भीमा ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं पूछा है। ट्रिब्यूटरीज के रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ताप्ती की, गंगा की, गोदावरी की या कृष्णा की। तो किसकी ट्रिब्यूटरी है? कोयना, तुंगभद्रा और भीमा कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। ये तीन तो हैं, उसके साथ कृष्णा की और कौन सी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जो एग्जाम में पूछता है? दूध गंगा। दूध गंगा भी किसकी ट्रिब्यूटरी है? कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है। पंचगंगा भी किसकी ट्रिब्यूटरी है? कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है। नाम से गंगा लिखा हुआ है तो आप इसको या गोदावरी या गंगा मार्क कर दोगे, बट दूध गंगा और पंचगंगा कृष्णा की हैं, ठीक है, ये याद रखना। माल प्रभा भी किसकी है? माल प्रभा भी कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है, माल प्रभा। और मूसी रिवर भी किसकी ट्रिब्यूटरी है? मूसी पूछता है, मूसी रिवर भी किसकी ट्रिब्यूटरी है? कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। इस तरह से आपको ना सभी की ट्रिब्यूटरीज पता होनी चाहिए, गंगा की, ताप्ती की, कृष्णा की, गोदावरी की। देखो गोदावरी की भी मैं अभी आपको यहाँ पर बता देता हूँ। मांजरा जो है वो गोदावरी की है, ठीक है, मांजरा भी इसकी है। Pen Ganga, when Ganga, pen Ganga, when Ganga, ये भी किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं? वेन गंगा, ये सारी किसकी हैं? गोदावरी की ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। वारदा भी इसकी ट्रिब्यूटरी है, पूर्णा भी इसकी ट्रिब्यूटरी है, प्राणहिता भी इसकी ट्रिब्यूटरी है। ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी? गोदावरी की, आपको पता होनी चाहिए। तो कृष्णा, गोदावरी, गंगा, ताप्ती, इनकी ट्रिब्यूटरीज ना एक बार नेट से सर्च करना किसकी क्या ट्रिब्यूटरीज दिख जाएंगी तो देख लेना, अगर नहीं है तो मुझे बताना, मैं आपको टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा किसकी कौन सी ट्रिब्यूटरी, एक बार देख के जाना क्योंकि ट्रिब्यूटरी रिलेटेड क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following dams are located in Karnataka? इनमें से कौन सा डैम कर्नाटका में लोकेटेड है? Tungabhadra dam, Gandhi Sagar dam, Srisailam dam या मुलिया परियर डैम। तो कौन सा इनमें से डैम है जो कर्नाटका में है? तो तुंगभद्रा डैम। तुंगभद्रा डैम कहाँ पर है? कर्नाटका पे है, ये तुंगभद्रा रिवर में है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Musi river is a tributary of which of the following river? अभी देखा मूसी रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? कावेरी, गोदावरी, कृष्णा या महानदी। तो किसकी ट्रिब्यूटरी थी मूसी? कृष्णा रिवर की। किसकी ट्रिब्यूटरी थी? कृष्णा रिवर की। कृष्णा रिवर पेनिनसुलर इंडिया की एक रिवर है, आपको पता होना चाहिए।
ये चारों ही पेनिनसुलर इंडिया की हैं, कावेरी, गोदावरी, कृष्णा, महानदी। गोदावरी को दक्षिण गंगा, वृद्ध गंगा भी कहते हैं, कावेरी सबसे नीचे आ जाती है। तो ये सीक्वेंस में भी क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार एग्जाम में, इस तरह के क्वेश्चन भी आगे हम सेशन में देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Teesta forms a part of which of the major river system. तो देखो आपका इंडस रिवर सिस्टम है, गंगा रिवर सिस्टम है, ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम है, कावेरी रिवर सिस्टम है। वही पूछा कि तीस्ता कौन से मेजर रिवर सिस्टम का पार्ट है, ठीक है, मतलब तीस्ता कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरी है, मेन रिवर की, हमें ये बताना है। गंगा रिवर सिस्टम का पार्ट है, कृष्णा का, कावेरी का या ब्रह्मपुत्रा। देखो तीस्ता रिवर जो है वो ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम का पार्ट है, ठीक है। ये ब्रह्मपुत्रा को ज्वाइन कर देती है बांग्लादेश में। देखो बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्रा के ना डिफरेंट नेम्स हैं। ब्रह्मपुत्रा जब तिब्बत से निकलती है, तिब्बत में उसको बोलते हैं सैंगपो, ठीक है, चाइना में और तिब्बत वाले एरिया में इसको क्या बोलते हैं, सैंगपो। फिर ये अरुणाचल प्रदेश से एंटर होती है इंडिया में, तो इसको बोलते हैं दिहांग, क्या बोलते हैं, दिहांग। फिर ये असम में पहुंचती है तो इसका नाम पड़ जाता है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। असम वाले एरिया में प्लेन्स में कहाँ क्या इसका नाम पड़ता है, ब्रह्मपुत्र। फिर जो जब ये एंटर करती है कहाँ पर, बांग्लादेश में, तो इसको क्या बोलते हैं, जमुना, क्या बोलते हैं, जमुना, ठीक है। तो वहीं पर जो है ब्रह्मपुत्रा जो है वहीं पर ब्रह्मपुत्रा को ज्वाइन करती है तीस्ता रिवर, और इसका नाम क्या पड़ जाता है, जमुना, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो जमुना किसका नाम है, यमुना नहीं है, जमुना है। जमुना ब्रह्मपुत्रा का ही नाम है बांग्लादेश में। यहीं पर ये गंगा की ट्रिब्यूटरी पद्मा से भी मिलती है। ये बहुत इन डेप्थ हो गया, बट आपको ये पता होना चाहिए ब्रह्मपुत्रा के डिफरेंट नेम है। संगपो इसको बोलते हैं, तिब्बत चाइना में दिहांग करके ये इंडिया में एंटर होती है, देन इसका नाम ब्रह्मपुत्रा पड़ता है और बाद में इसी का नाम जमुना पड़ता है in Bangladesh. Moving towards next question, which of the following peninsular river is west flowing river. तो पूछता है कई बार ईस्ट फ्लोइंग कौन सी है, वेस्ट फ्लोइंग कौन सी है। पेनिनसुलर रिवर आपको पता है गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और महानदी, ये सारी ईस्ट में फ्लो करती हैं। महानदी सबसे ऊपर होती है, देन उसके बाद गोदावरी होती है, देन कृष्णा होती है, देन कावेरी होती है। तो ये तो ईस्ट फ्लोइंग है, ईस्ट की तरफ फ्लो करती है। अब पूछा इनमें से कौन सी वेस्ट फ्लोइंग है, महानदी, गोदावरी, ताप्ती या कावेरी। तो इनमें से ताप्ती जो है वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। देखो पेनिनसुलर इंडिया की वेस्ट फ्लोइंग मतलब, वेस्ट फ्लोइंग मतलब देखो ना, ये इंडिया का अगर मैं मैप बना देता हूँ, sorry for this bad map, ठीक है, अगर मैं इंडिया का मैप बनाता हूँ तो देखो यहाँ पर जो ऐसे फ्लो करेंगे, ये तो ईस्ट आ गया ना, जो इधर फ्लो करेंगे, इधर मतलब बे ऑफ बंगाल में, ठीक है, उनको हम क्या बोलेंगे, ईस्ट फ्लोइंग रिवर। और जो यहाँ पर जाएंगी अरेबियन सी में, उनको हम क्या बोलेंगे, वेस्ट फ्लोइंग रिवर। क्या बोलेंगे, वेस्ट फ्लोइंग रिवर। तो यहाँ पर महानदी है, छत्तीसगढ़ से निकलती है, ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। फिर गोदावरी है, महाराष्ट्र से निकलती है। फिर कृष्णा है, वो भी महाराष्ट्र से निकलती है। कावेरी कर्नाटका से निकलती है। ये सारी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। वेस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है, जो यहाँ से जाएंगे, फॉर एग्जाम्पल नर्मदा निकलती है विंध्यन के साथ से, ठीक है, ताप्ती निकलती है, तापी रिवर जिसे कहते हैं। उसके बाद हमारी माही रिवर है, ध्यान से सुन लो कौन सी वेस्ट फ्लोइंग है, माही, ठीक है, एक तो नर्मदा होगी, ठीक है, नर्मदा, एक तो तापी हो गया जिसको ताप्ती भी बोलते हैं, तापी रिवर, साबरमती, साबरमती ये एग्जाम में पूछता है, साबरमती, तावा रिवर, तावा रिवर भी वेस्ट फ्लोइंग है, और एक श्रावस्ती रिवर है, श्रावस्ती रिवर ये भी वेस्ट फ्लोइंग है। लूनी रिवर जो है आपको पता है, लूनी रिवर राजस्थान वगैरह एरिया में, ये भी वेस्ट फ्लोइंग है। तो इंपॉर्टेंट वेस्ट फ्लोइंग रिवर के नाम याद रखना, माही, नर्मदा, ताप्ती, साबरमती, श्रावस्ती, लूनी और तावा, ये सारी कौन सी रिवर है, वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। I hope this question is clear to you. Moving towards next question, which of the following is trans Himalayan river. Trans Himalayan मैंने आपको कल के पॉलिटिकल एंड फिजिकल डिवीजन में बताया था। ये इंडिया का मैप है, अगर ये टॉप एरिया अगर इंडिया के मैप का ऐसे आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो ये हिमालय शुरू होते हैं ना, ग्रेट हिमालय, इनको क्रॉस करके जो रीजन आता है that is known as trans Himalaya, जिसमें काराकोरम, लद्दाख और ज़ंस्कर रेंज थी। तो वही पूछा इनमें से कौन सी ट्रांस हिमालयन रिवर है, गंगा, यमुना, सतलुज या रावी। तो कौन सी है, सतलुज, ठीक है, सतलुज जिसका नाम है। देखो क्या है कि ये जो गंगा, यमुना, रावी है, ये सारी क्या है, हिमालय का पार्ट है, बट सतलुज रिवर ट्रांस हिमालय का पार्ट है। तीन इंपॉर्टेंट ट्रांस हिमालयन रिवर्स आपको पता होनी चाहिए, एक सतलुज है, एक इंडस रिवर है वो भी ट्रांस हिमालय से, और ब्रह्मपुत्रा भी ट्रांस हिमालय से, ब्रह्मपुत्रा भी ट्रांस हिमालय का पार्ट है। ये तीनों आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। Moving towards next question, arrange the following rivers from south to north. Already लगा के बता दिया है, साउथ टू नॉर्थ लगानी है, नॉर्थ टू साउथ नहीं बोल रहा है, साउथ टू नॉर्थ। ये इंडिया का मैप है, सबसे नीचे मैंने आपको बोलता कर्नाटका से कावेरी निकलता है, देन ऊपर वी हैव कावेरी से ऊपर वी हैव कृष्णा जो महाराष्ट्र से ही निकलता है, कृष्णा से ऊपर हमारे क्या आ जाएगी, कृष्णा से ऊपर आ जाएगी गोदावरी जो भी महाराष्ट्र के नासिक से निकलता है, ये नासिक से निकलता है त्र्यंबकेश्वर से, ये निकलता है महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से। कर्नाटका वाली जो कावेरी है वो कर्नाटका में ब्रह्मगिरी हिल्स से निकलती है, कहाँ से निकलती है, ब्रह्मगिरी हिल्स में। और सबसे ऊपर जो है हमारी महानदी जो उड़ीसा में भी जाती है, जिस जो इंपॉर्टेंट है, जिसपे हीराकुद डैम भी है, वो महानदी कहाँ से निकलती है, छत्तीसगढ़ के रायपुर से, ठीक है। तो लगा दिए साउथ से नॉर्थ, तो सबसे साउथ में कौन सी है, Kaveri, then Krishna, then Godavari, then Mahanadi. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, option D one two three four. South to north पूछा है, नॉर्थ टू साउथ नहीं पूछा है, नॉर्थ टू साउथ पूछा होता है तो फोर थ्री टू वन आता, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं इन नदियों को, तो एक बार मैप, इंडिया का मैप, रिवर सिस्टम का मैप जरूर एग्जाम में आप देख के जाएंगे, ठीक है। ये एग्जाम से पहले दिन आपको मैप देखना होता है या सुबह एग्जाम में जाते वक्त, इसको सिर्फ देखना होता है, रटना नहीं होता, ठीक है, मैप को। Which of the following river is known as Vriddha Ganga. देखो वृद्ध गंगा, दक्षिण गंगा किसको कहते हैं, गोदावरी को कहते हैं। गोदावरी, कृष्णा, महानदी, कावेरी किसको कहते हैं, गोदावरी को कहते हैं, जो पेनिनसुलर इंडिया की सबसे बड़ी रिवर है, कौन सी, गोदावरी, उसी को वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। World highest railway bridge being constructed in the state of Jammu Kashmir which will be on which of the following river. तो वर्ल्ड का हाईएस्ट जो रेलवे ब्रिज बना है वो कौन सी रिवर पे है जम्मू कश्मीर की, ये आपको बताना है, ठीक है। झेलम, चेनाब, इंडस या रावी, आप सबने ये न्यूज़ सुनी होगी, चेनाब रिवर पे है वर्ल्ड का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज, आपने इसकी हाइट भी पढ़ी होगी 359 मीटर्स, ठीक है। कहाँ पर है ये? रियासी में। कहाँ पर है? Reasi district of Jammu Kashmir. Moving towards next question, which of the following is the largest fresh water lake in India? सबसे बड़ा fresh water lake in India, आप सबको इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा। डल लेक, लोकतक, चिलिका या वुलर लेक। तो largest fresh water lake in India is Wular lake, Jammu Kashmir, Bandipora district, ठीक है, बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट। देखो lakes of Jammu and Kashmir and rivers of Jammu and Kashmir, इसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक लेक्चर लाया हुआ है, GEOGRAPHY प्लेलिस्ट में जाके उसको जरूर देख लेना। एक ही लेक्चर में सारी लेक्स आपको जम्मू कश्मीर की कवर हो जाएंगी। I am very much sure कि आपको कवर हो जाएंगे। आप जरूर उस लेक्चर को देख के एग्जाम में जाना, ठीक है, अगर आपने चाहते हो कि नहीं। देखो जनरल अवेयरनेस में जम्मू कश्मीर, आप अगर आपने पेपर देखा होगा ना, प्रीवियस पेपर जो डेटा एंट्री या जूनियर असिस्टेंट वगैरह के एग्जाम हुए, जो जनरल अवेयरनेस वाला पोर्शन है उसमें जम्मू कश्मीर के क्वेश्चंस वो ज़्यादा पूछता है। तो जम्मू कश्मीर जो प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है उसको भी ज़रूर देख के जाना, क्योंकि जम्मू कश्मीर के क्वेश्चंस आने के चांसेस ज़्यादा होंगे जनरल अवेयरनेस में, ठीक है, क्योंकि एग्जाम भी JKSSB का है तो that is very important. Next, ये जो वुलर लेक है इसकी थोड़ी बात कर लेते हैं। Wular lake largest fresh water lake है, ये आपको समझ आ गया। ये टेक्टोनिक एक्टिविटी से बना है, ये भी याद रखना है, टेक्टोनिक एक्टिविटी की वजह से बना हुआ है, ठीक है। और इसमें कौन सी रिवर पानी लाती है? झेलम रिवर। कौन सी रिवर पानी लाती है? झेलम रिवर, ठीक है। इस तरह एक और यहाँ पर एक है मानसबल रिवर, ये भी एग्जाम में पूछता है। मानसबल रिवर जो है वो डीपेस्ट लेक है, मानसबल लेक जो है वो डीपेस्ट लेक है इंडिया की। कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। Moving towards next question, which among the following lakes is known as the only floating island lake in India? सिर्फ एक फ्लोटिंग आइलैंड लेक है इंडिया का, कौन सा है? ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया, लोकतक, पुलिकट, चिलिका या none of the above. Loktak lake is the only only floating island lake in India, ठीक है। चिलिका लेक की बात करें तो लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक है इंडिया का, ये आपको पता होना चाहिए। पुलिकट लेक जो है, पुलिकट लेक दो स्टेट के बीच में है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में है, ये भी एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। This is very important. तो पुलिकट लेक कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में। मैं काफ़ी दिन से लेक्चर ला रहा हूँ, तो एक दिन एक लेक्चर के नीचे मैं पढ़ रहा था, एक बच्चे का कमेंट था, सर बाकी लेक्चर तो ठीक है, आप वो ठीक है ठीक है बहुत बार बोलते हो, तो मैं ट्राई करता हूँ इसको कम यूज़ करूँ, बट आ ही जाता है, ठीक है। तो आप इसको इग्नोर करके लेक्चर्स को ध्यान से सुनेंगे। और मैंने वो जो कमेंट पढ़ा था, मेरे को बहुत ऐसे हुआ फील कि इतनी छोटी छोटी चीज़ों को भी बच्चे जो हैं ध्यान से देखते हैं कि ठीक है ठीक है सर रिपीट कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The famous Chilika lake is located in which state? तो चिलिका लेक कौन सी स्टेट में हमें बताना है, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा या मध्य प्रदेश। तो कौन सी स्टेट में है Chilika lake? Chilika lake is in Odisha, is the largest brackish water lake of India, ये आपको याद रखना है। Moving towards next question, where is the Sasthamkotta lake also known as queen of lake? ये याद रखना, एग्जाम में कई बार पूछता है शस्तामकोटा लेक को क्या बोलते हैं, या ऐसे पूछता है which lake is known as queen of lakes, तो वो कौन सी लेक है? शस्तामकोटा लेक, ये आपको पता होना चाहिए। तो कौन सी लेक कहाँ पर है ये? गुजरात, केरला, कर्नाटका या महाराष्ट्र में। तो कहाँ पर है शास्तामकोट्टा लेक? केरला में है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Very important question, queen of lakes किसको बोलते हैं? शास्तामकोट्टा लेक को कहते हैं, इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ पर एक और वेम्बनाड लेक भी है, वेम्बनाड लेक, उसकी एक क्वालिटी है, वेम्बनाड लेक की एक क्वालिटी है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि क्या क्वालिटी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है वेम्बनाड लेक की, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि क्या क्वालिटी है, वो भी केरला में है। Moving towards next question, in which of the following state या UT is the Anchar lake? Anchar lake जो है वो कौन सी स्टेट या यूटी में है हमें बताना है। मेघालय में है, असम में है, जम्मू कश्मीर में है या बिहार में है। तो कहाँ पर है आंचर लेक लोकेटेड? जम्मू कश्मीर में है, ये आपको पता होना चाहिए। Moving towards next question, Srisailam hydro electric power plant is in which river? तो हमने पहले ही देख लिया है, पहले हमने रीजन देखा था कहाँ पर है, अब ये पूछा है कौन सी रिवर पे है, तुंगभद्रा, पन्ना, कृष्णा या गोदावरी। तो मैंने आपको बताया था कौन सी रिवर में है, ये कृष्णा रिवर में है, ये आपको पता होना चाहिए। Next is Bansagar dam. Bansagar dam is built on which river? Bansagar dam कौन सी रिवर में है? महानदी, कृष्णा, सन या श्रावस्ती रिवर। तो कौन सी रिवर में है बनसागर डैम? सन रिवर में है, सोन रिवर जिसे कहते हैं। सोन रिवर क्या है? ये एक गंगा की ट्रिब्यूटरी है। किसकी ट्रिब्यूटरी है? गंगा की ट्रिब्यूटरी है, ये आपको याद रखना। देखो दो इंपॉर्टेंट डैम्स है जिनमें कंफ्यूजन होती है। नर्मदा पे, ये इंपॉर्टेंट सुन लेना, इनके रिलेटेड कई बार पूछा जाता है और थोड़ी कंफ्यूजन भी रहती है। नर्मदा में दो इंपॉर्टेंट डैम है, एक तो अभी हमने पहले देखा था सरदार सरोवर डैम, सरदार सरोवर डैम ये भी नर्मदा पे है, बट ये कहाँ पर है? ये है गुजरात में। कहाँ पर है? गुजरात में। एक और नर्मदा पे डैम है इंदिरा सागर डैम, इंदिरा गांधी के नाम पे है इंदिरा सागर डैम, ये भी नर्मदा पे है, बट ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में है। तो ये कंफ्यूजन होती है, कई बार एग्जाम में पूछ रहता है। इंदिरा सागर डैम भी नर्मदा में है, मध्य प्रदेश में, सरदार सरोवर डैम भी नर्मदा में है, बट कहाँ पर है? गुजरात में। I hope ये डिफरेंस आपको नहीं भूलेगा। Moving towards next question, question number twenty, on which river Hirakud dam is situated? तो हीराकुड डैम कहाँ पर है? मेघना में, महानदी, कृष्णा या कावेरी। हीराकुड डैम कहाँ पर है? महानदी रिवर पे है। लॉन्गेस्ट डैम है, ओडिशा में है। कहाँ पर है? ओडिशा में है। कहाँ पर है? ओडिशा में। देखो लॉन्गेस्ट डैम आ गया हीराकुड। हाईएस्ट डैम मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो में अभी एक्सप्लेन किया पहले भी। हाईएस्ट डैम कौन सा है? टेहरी डैम। टेहरी डैम कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। कौन सी रिवर पे है? भागीरथी पे, भागीरथी पे। आपने मुझे एक कमेंट बताना है, एक चीज़ बतानी है, भाखड़ा नंगल जो डैम है ना, भाखड़ा नंगल डैम, इसके क्या फीचर है? कोई इंपॉर्टेंट फीचर होगा, जैसे हीराकुड का लॉन्गेस्ट देख लिया, हाईएस्ट टेहरी देख लिया, हमने बताना है भाखड़ा नंगल का क्या इंपॉर्टेंट फीचर है, ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, इसके रिलेटेड एग्जाम में पूछा जाता है। Moving towards next question, question number twenty one, Rana Pratap Sagar dam is built on which river? तो राणा प्रताप सागर डैम कौन सी रिवर में है? गंगा, झेलम, ब्यास या चंबल। तो कौन सी रिवर में है राणा प्रताप सागर डैम? चंबल रिवर में है। चंबल रिवर कहाँ पर है? राजस्थान में। कहाँ पर है? राजस्थान में हमारा राणा प्रताप सागर डैम, और कौन सी रिवर पे है? चंबल रिवर पे है, ये आपको याद रखना है। Moving towards next question, question number twenty two, Which one of the following is known as mystery lake of India? तो कौन सी लेक को बोलते हैं mystery lake of India? Roopkund lake, Phulhar lake, Pokhari lake या नन ऑफ द अबव। तो कौन सी लेक को बोलते हैं mystery lake of India? Roopkund lake को। रूपकुंड लेक को क्या बोलते हैं हम? Mystery lake of India. कहाँ पर है ये? यूके में, मतलब उत्तराखंड में। कहाँ पर है? उत्तराखंड में। इसको स्केलेटन लेक भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? स्केलेटन लेक। देखो उत्तराखंड में बहुत सारी लेक्स हैं, ये आपको पता होना चाहिए। उत्तराखंड की नैनीताल को ही हम बोलते हैं लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया। तो उत्तराखंड की जो लेक्स हैं very important for your exam. Lakes of India मैंने ना बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करी हुई है। मैं आज इस लेक्चर में इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा MCQs कवर करने, बट आप lakes of india की वीडियो ज़रूर देख लेना, लेक्स ऑफ जम्मू कश्मीर की वीडियो ज़रूर देख लेना अगर आपको नहीं आती हैं। उसमें सारे एस्पेक्ट जो भी एग्जाम में पूछा जा सकता है ना, वो सारे मैंने वहाँ पर कवर किए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following lakes lies on the western coast of India? ठीक है, इंडिया का अगर हम वेस्टर्न कोस्ट की बात करें तो उसमें इनमें से कौन सा लेक लोकेटेड है? चिलिका, वो तो उड़ीसा में है तो ईस्टर्न साइड हो जाएगा। अष्टमुडी, पुलिकट, पुलिकट आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में बताया था, वो भी ईस्टर्न साइड आ गया। कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश में, वो भी ईस्टर्न साइड आ गया। तो अष्टमुडी लेक जो है, अष्टमुडी लेक, इसी के बारे आपने मुझे कमेंट बॉक्स में नहीं, वो वेम्बनाड लेक पूछा है। अष्टमुडी लेक जो है, अष्टमुडी लेक जो है वो कहाँ पर है? अष्टमुडी लेक जो है वो वेस्टर्न कोस्ट में है, ये आपको पता होना चाहिए। कहाँ पर है? वेस्टर्न कोस्ट में, मतलब कौन सी स्टेट में है? केरला में है। ये भी याद कर लो कौन सी स्टेट में है, केरला में है। तो केरला कहाँ पर है? वेस्ट कोस्ट में ही है ना, ठीक है। Moving towards next question, Nagin lake is located in which state? तो नगीन लेक कौन सी स्टेट में लोकेटेड है हमें बताना है। नगीन लेक जम्मू कश्मीर में है, मध्य प्रदेश में है, झारखंड में है या उत्तराखंड में है? जम्मू कश्मीर की सारी लेक्स आपको पता है। नगीन लेक कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। Moving towards next question, which of the following lakes is shared between two Indian state? तो ऐसी कौन सी लेक है इनमें से जो इंडिया की दो स्टेट्स शेयर करती हैं? चिलिका, कोलेरू, लोनार लेक या पुलिकट लेक। कौन सी लेक है जो दोनों स्टेट, दो स्टेट शेयर करते हैं? पुलिकट लेक देखा ना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में। कोलेरा तो देख लिया कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश। चिलिका लेक उड़ीसा में है, लार्जेस्ट ब्लैक। लोनार लेक कहाँ पर है? लोनार लेक महाराष्ट्र पे है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र पे। Moving towards next question, which of the following is the artificial lake of India? ठीक है, नेचुरल लेक नहीं है, पूछा कौन सी आर्टिफिशियल लेक है इंडिया की? लोकतक, भीमतल, बारापानी या राणा प्रताप सागर। देखो राणा प्रताप सागर एक डैम है तो ऑब्वियस है ये क्या होगा, एक आर्टिफिशियल लेक होगी। लोकतक तो हमने देख लिया नेचुरल है जहाँ पे फुमडीज पाई जाती है मणिपुर में। भीमतल लेक जो है ये भी नेचुरल लेक है, कहाँ पर है? उत्तराखंड में। बारापानी लेक इंपॉर्टेंट लेक है, इसका दूसरा नाम भी सुन लेना, उमियम लेक। ठीक है, बारापानी का दूसरा नाम क्या है? उमियम लेक। और ये कहाँ पर है? मेघालय में है। कहाँ पर है? मेघालय में। ठीक है, राणा प्रताप सागर डैम जो है वो तो आपको पता है, अभी बताया आपको पहले, कहाँ पर है? चंबल रिवर पे, और स्टेट कौन सी है? राजस्थान। आई होप मुझे ऐसा लगता है कि ये आप एक दो बार वीडियो अगर सुनोगे ना, ये चीज़ें आपके दिमाग में फिक्स हो जाएंगी। रिलेटेड हम चीज़ें करके पढ़ते हैं तो याद होने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। Moving towards next question, which of the following is a natural lake. इनमें से बताना है कौन सी नेचुरल लेक है। निज़ाम सागर, सांबर लेक, नागार्जुना सागर या हीराकुड। देखो Sambhar lake is a natural lake, बाकी ये सारी आर्टिफिशियल डैम्स हैं। मतलब देखो जब भी डैम बनता है तो पीछे एक लेक बन जाती है ना, इसलिए हम बोलते हैं डैम को भी लेक कंसिडर करके चलते हैं। तो ये निज़ाम सागर, नागार्जुना सागर, हीराकुड, ये सारे क्या हैं? डैम से, ये एक तरह के आर्टिफिशियल लेक्स हैं। तो सांबर लेक जो है वो हमारी नेचुरल लेक है। कहाँ पर है ये? राजस्थान में। ये एक साल्ट लेक है, ठीक है, ये एक साल्ट लेक है, ये आपको पता होना चाहिए। निज़ाम सागर की अगर हम बात करें, ये मंजीर रिवर पे है। कौन सी रिवर पे है? मंजीर रिवर। मंजीर रिवर पहली बार नाम सुना है तो ये ट्रिब्यूटरी है, याद रखना किसकी? गोदावरी की। किसकी ट्रिब्यूटरी है? गोदावरी की, ठीक है। नागार्जुना सागर डैम तो हमने ऑलरेडी देख लिया, कृष्णा रिवर में है ये। और हीराकुड डैम तो आप सबको पता है महानदी में है। कौन सी रिवर पे है? महानदी। Moving towards next question, question number 28, which of the following is known as lake district of India. Lake district of India किसे कहते हैं? नैनीताल, सिक्किम, शिमला या मथरान। तो किसको कहा जाता है? नैनीताल को। कहाँ पर है? उत्तराखंड में। इसी को कहा जाता है lake district of India. Moving towards next question, which of the following lake is form due to tectonic activity से क्या बन, कौन सी लेक बनी थी? वुलर, लोकतक, बारापानी या भीमतल? बताया Wular lake largest fresh water lake of India, वो टेक्टोनिक एक्टिविटी से बनी है। Thirtieth question is the Satpura range is situated between two best, best नहीं आएगा ये, वेस्ट फ्लोइंग RIVERS आएगा, ठीक है। तो सतपुरा रेंज जो है वो सिचुएटेड है दो वेस्ट फ्लोइंग RIVERS के। वो कौन सी दो वेस्ट फ्लोइंग RIVERS हैं? अगर आप इंडिया का मैप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर हमारी क्या है, विंध्यन रेंज है, ठीक है, यहाँ पर विंध्यन रेंज आ जाती है, उनके नीचे सतपुरा रेंज आ जाती है। कौन सी रेंज आ जाती है? सतपुरा। ये विंध्यन रेंज के नीचे से निकलती है हमारी नर्मदा और सतपुरा के नीचे से निकलती है हमारी तापी। तो जो ये सतपुरा रेंज है वो किस किस के बीच में आ गई? नर्मदा और तापी के बीच में। तो वही पूछ रहा है, तो सतपुरा रेंज किस किस के बीच में आती है? नर्मदा लूनी, नर्मदा तापी, तापी माही या माही लूनी। तो किसके बीच में आती हैं? नर्मदा और तापी रिवर के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। River Brahmaputra is known as dash as it enters in Arunachal Pradesh. Brahmaputra river निकलती है चाइना में, सैंगपो बोलते हैं, तिब्बत से क्रॉस होके आती है, अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है, तो उसको क्या बोला जाता था? दिहांग बोला जाता है। हमने एक्सप्लेन कर दिया हुआ पहले, क्या बोला जाता है? दिहांग। ये जो दिबांग, सुबनसिरी, धानसिरी, लोहित, कामंग, ये सारी क्या हैं? ये ट्रिब्यूटरी हैं। किसकी ट्रिब्यूटरी हैं? ब्रह्मपुत्रा की। यही दिहांग को मिलती हैं, ठीक है, ये याद रखना। असम में आके फिर इसको ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं, बांग्लादेश में इसका नाम जमुना होता है, जो बाद में पद्मा को मिलती है, जो कि गंगा की ट्रिब्यूटरी है।
ये सब आपको क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 32 देखते हैं। Siachen glacier melting water are the main source of which of the following rivers. तो सियाचिन ग्लेशियर से कौन सी रिवर निकलती है? कल फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया में ये बताया था मैंने, ब्यास, सतलुज, श्योक या नुब्रा। तो कौन सी रिवर निकलती है? नुब्रा वैली है ना वहाँ पर, तो नुब्रा रिवर निकलती है। नुब्रा रिवर श्योक में मिल जाती है और श्योक किसका पार्ट है? इंडस रिवर सिस्टम का पार्ट है, ये आपको पता होना चाहिए। तो नुब्रा रिवर जो है वहाँ से सियाचिन ग्लेशियर से पानी लेती है, क्योंकि वहीं पर क्या था हमने देखा था, नुब्रा वैली भी वहीं पर लाई करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। The river Kaveri originate from which of the following state. Kaveri कहाँ से? ब्रह्मगिरी हिल्स कहाँ पर थी? कर्नाटका में थी। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका या मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? Option C Karnataka. तो कावेरी रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है? Brahmagiri hills in Karnataka. Next question पे मूव करते हैं। Ujh river flows through which district of Jammu Kashmir. तो उज्ज रिवर कौन सी डिस्ट्रिक्ट से फ्लो करती है जम्मू कश्मीर की? कठुआ, सांबा, डोडा या रियासी। तो कौन सी रिवर से फ्लो, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में फ्लो करती है जम्मू कश्मीर की? कठुआ डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। And the last question for today's lecture is Beas river originate from. Beas river कहाँ से ओरिजिनेट होती है? रोहतांग पास, मानसरोवर लेक, बारालाचा पास या Kailash mountain. Beas river Rohtang pass, Baralacha La pass से चेनाब रिवर, ठीक है। कौन सी रिवर? चेनाब रिवर, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना था। आज हमने 35 क्वेश्चन नियर अबाउट कवर करे हैं जो रिवर्स और लेक्स के इंपॉर्टेंट थे। और मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप GEOGRAPHY प्लेलिस्ट में जाकर RIVERS AND LAKES से रिलेटेड इंडिया की एज वेल एज जम्मू कश्मीर देख लो, तो वो वीडियोस आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। और भी अगर आपने JKSSB exam VLW में अगर आपने नहीं पढ़ा हो तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, बहुत चीज़ें हमने पढ़ाई हुई हैं। MCQ cum revision session करवाए हुए हैं जो लास्ट वीक आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस वीक में आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। बाकी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह शेयर की जाएगी। और आप कमेंट सेक्शन में बताना आप कौन सा ऐसा पोर्शन है जो आपको लगता है जिसके रिलेटेड हमें वीडियो लानी चाहिए, हम उस पर ही लाएंगे। जो जो हम देखते हैं, जैसे आपने बोला था जी ट्वेंटी इंडेक्स रैंकिंग वगैरह के रिलेटेड करंट अफेयर्स में वीडियो, तो वो हम ले आए। आप कुछ बच्चे कमेंट करें लास्ट सिक्स मंथ करंट अफेयर, तो वो तो ऑलरेडी हमने डाले हुए हैं। आप प्लेलिस्ट में जाएँ, लास्ट सिक्स मंथ करंट अफेयर हमने इंक्लूड करे हुए हैं। तो जो चीज़ें हमने इंक्लूड करी हैं वो हम टेलीग्राम में शेयर कर देते हैं, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें और अच्छे से प्रिपेयर करें। You have four to five days. जो जो आपने कंटेंट देखो, पहले तो आपने जो अपना कंटेंट बनाया हुआ है ना, जहाँ से भी पढ़ा हुआ है, कुछ नोट्स बनाए हुए हैं या कुछ नोट्स यूज़ करें, उनको रिवाइज़ करो। देखो मैं आपको यही रिकमेंड करूँ, उनको रिवाइज़ करो। Then आप इन MCQs को देखो, इन MCQs को देखो, साथ में जो रिवीजन में एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर आपको लगती है इंपॉर्टेंट है तो उसको कहीं पर पेन डाउन कर लो, एग्जाम से पहले देख लो। एग्जाम में जाने से पहले मैप वैप देख लेना। आप फुल्ली प्रिपेयर हो फॉर your exam, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस लास्ट वीक में एंजाइटी को साइड रखकर कूल माइंड होकर अपनी प्रिपरेशन जो जो आपने पढ़ा हुआ उनको रिवाइज करो, और जो MCQs हैं ज़्यादा से ज़्यादा वो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि कोई पता नहीं कोई ऐसा MCQ आ जाए जो आपने तीन चार दिन पहले देखा और एग्जाम में वो सीधा सीधा अपीयर हो जाए। क्योंकि देखो ये PYQs ही मैक्सिमम एग्जाम में रिपीट होते हैं, SSC का उठा के JKSSB में आ जाएगा, तो इसी तरह से चलता रहता है। इसलिए मैं अब इस लास्ट वीक में मैक्सिमम PYQs पे ही फोकस करूंगा और एक्सप्लेनेशन कम रख के पॉइंट टू पॉइंट आपको आंसर करवाने की कोशिश करूंगा। This is it for today.
और अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड शेयर भी करें to others who are preparing for JKSSB exam. So thank you so much for watching.